जय श्री राम, जय हनुमान। आज की अयोध्या कांड कथा कुछ इस प्रकार है। देखी भरत गति अकथ अतीवा, प्रेम मगन मृग खग जड़ जीवा। सखई स्नेह बिबस मग भूला, कही सुपंथ सुर बर सही फूला। भरत जी की अत्यंत अनिर्वचनीय दशा देखकर वन के पशु पक्षी और जड़ जीव प्रेम में मग्न हो गए। प्रेम के विशेष वश होने से सखा निषाद राज को भी रास्ता भूल गया। तब देवता सुंदर रास्ता बतलाकर फूल बरसाने लगे। निरख सिद्धि साधक अनुरागे, सहज स्नेहु सराहन लागे। होत न भूतल भाव भरत को, अचर सचर चर अचर करत को। भरत के प्रेम की इस स्थिति को देखकर सिद्ध और साधक लोग भी अनुराग से भर गए और उनके स्वाभाविक प्रेम की प्रशंसा करने लगे कि यदि इस पृथ्वी तल पर भरत का जन्म न होता तो जड़ को चेतन और चेतन को जड़ कौन करता। प्रेम अमय मंदरु बिरहु भरत पयोधि गंभीर, मधि प्रकट सुर साधु हित कृपा सिंधु रघुबीर। प्रेम अमृत है, विरह मंदराचल पर्वत है, भरत जी गहरे समुद्र है। कृपा के समुद्र श्री रामचंद्र जी देवता और साधुओं के हित के लिए स्वयं मत कर इस प्रेम रूपी अमृत को प्रकट किया है। सखा समेत मनोहर जोटा, लखउ न लखन सघन बने ओटा। भरत दीख प्रभु आश्रम पावन, सकल सुमंगल सदनु सुहावन। सखा निषाद राज सहित इस मनोहर जोड़ी को सघन वन की आड़ के कारण लक्ष्मण जी नहीं देख पाए। भरत जी ने प्रभु श्री रामचंद्र जी के समस्त सुमंगलों के धाम और सुंदर पवित्र आश्रम को देखा। करत प्रवेश मिटे दुख दावा, जनु जोगी परमारथु पावा। देखे भरत लखन प्रभु आगे, पूछे बचन कहते अनुरागे।
आश्रम में प्रवेश करते ही भरत जी का दुख और दाह मिट गया। मानो योगी को परमार्थ की प्राप्ति हो गई हो। भरत जी ने देखा कि लक्ष्मण प्रभु के आगे खड़े हैं और पूछे हुए वचन प्रेम पूर्वक कह रहे हैं। शीस जटा कटी मुनि पट बांधे, तून कसे कर सर धनु कांधे। बेदी पर मुनि साधु समाजू, सीय सहित राजत रघुराजू। सिर पर जटा है, कमर में मुनियों का वलकर वस्त्र बांधे हैं और उसी में तरकस कसे हैं। हाथ में बाण तथा कंधे पर धनुष है। वेदी पर मुनि तथा साधुओं का समुदाय बैठा है और सीता जी सहित श्री रघुनाथ जी विराजमान है। बल कल बसन जटिल तनु श्यामा, जनु मुनि बेस कीन्ह रति कामा। कर कमल निधनु सायक फेरत, जिय की जरनी हरत हसी हेरत। श्री रामचंद्र जी के वलकर वस्त्र हैं, जटा धारण किए हैं, श्याम शरीर है। सीता जी ऐसे लगते हैं, श्री रामचंद्र जी ऐसे लगते हैं मानो रति और कामदेव ने मुनि का वेश धारण किया हो। श्री रामचंद्र जी अपने कर कमलों में धनुष बाण फेर रहे हैं और हंस कर देखते ही जी की जलन को हर लेते हैं, अर्थात जिसकी ओर भी एक बार हंस कर देख लेते हैं उसी को परम आनंद और शांति मिल जाती है। जय श्री राम, जय हनुमान, हर हर महादेव।